अपने इलाखे से खास वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजे और नीचे डिप्सक्रिप्टिन बॉक्स में लिंक क्लिक कीजे तो पैट्रोल और डीजल के रेट बढ़ने से आप लोगों किस तरह की दिखते आ रहे हैं? पैट्रोल और डीजल से पहली समस्या तो एक हम लोगों को सिचाई के लिए दिक्कत है जैसे कि सिचाई करना पड़ती है सबसे पहले और ट्रेक्टर के लिए जो पांसे छे सर रप्या चलते पे वो साथ आट सर रप्या हो चुकिए तो इससे दो सर रप्या घटई में चल लाए किसाँ और सिचाई में भी है सही जहां पांसे काड़ी अंता हुआ छे साथ सर रपी शास सर रपी काड़ी यह लगए पहले जो लोग किसानी करती थे वो जैसे की ट्यक्तर बाले कितने का घंटा लेती अब कितने का ले रहे हैं पहले छे साथ और पहले लेकिन गल्ली का भाव था मुद्धा भीकरा था घ्रीड़ रोप्या के लूँ अब भीकर रहा है पंदा रुप्या कि लूँ तो इस तरह किसान सकस्सेस हो पाएगा की नहीं हो पाएगा जमीन पढरूंए अब संपिसान क्या वहाइए अपना खेती किसानी करना है वो तकाता है है परेशान अब खेती छोड़के आदमी बाहर जा रहे हैं मजूरी करने के लिए उसमें क्या कुछ मिलना इंहीं है क्यों करें और आप लोगों किस तरह से प्रवाब पढ़ा है प्रवाजी दिक्कत होती हैं थोड़ी बहुत गराक प्रेशान करते हैं हम लोग को कुछ उसा प्रवाब नहीं पड़ता फरक्त पड़ता है ग्राकी जो हमारी 20-80% हो जीती वो 10-15% कम हो जाती है ग्राकी प्रवाब पढ़ा को कितना फायदा पड़ता था आप कितना गाले तीन-चार रोपय कमा लेते हैं अब दूर रही पहले एक कैन मतलब एक हजार की भरी जाती अब 14-15% की भरी जा रही तो पांच रोप या घाटा हो एक है सारी दिखते हैं आ रही है ताट रुपे लीटर की चीज़ अत्ती रुपे लीटर मिल रही है इस बिरूबर सरकार बेकार आज तक कुई सरकार आई नहीं सब्सक्राइब के बढ़ने से गराक काफी प्रेसान करते हम लोग हो केतना डिट क्यों बढ़ रहा है काफी महंगाई आ रही है लहने में देखका दूदी हम लोग को और कैसे हम लोग अपना रूजगार चला पाएंगी सरकार को कुछ ऐसा करना चाहिए गरीब किसानों को कि लागू